नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel Om Proptech private limited.
Om Proptech private limited पर।
मैं हूं सोनिया चौधरी।
और मेरा नाम है विकास शर्मा।
तो साथियों, आज हम आए हैं सेक्टर 25 में। तो सबसे पहले तो विकास सर यही बता दीजिएगा कि सेक्टर 25 ये पड़ेगा कहाँ पर और इसके नियर बाई मतलब क्या क्या एमेनिटीज़ हैं या सेक्टर 25 में क्या क्या चीज़ें आ रही हैं।
जी। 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 बिल्कुल बिल्कुल। देखिए साथियों, जब भी आप सेक्टर 25 की तरफ आएंगे तो सबसे पहले एक मेन हमारा है ma'am Yamuna expressway. Yamuna expressway पर जब आप चढ़ेंगे और आगरा की तरफ चलेंगे तो पहले आपको ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पड़ेगा, वो आपको क्रॉस करना होगा, यानी कि नीचे से निकलते हुए। फिर आपको जो गलगोटिया वाला कट है, गलगोटिया कट से आपको, जिसे टू सी कट भी हम मैम बोलते हैं, तो उससे आपको यू टर्न लेकर और सलारपुर अंडरपास तक पहुंचना होगा।
हम्म हम्म
सलारपुर अंडरपास से जस्ट आपको राइट लेना होगा और बिल्कुल सीधे आप चलते हुए जब रास्ते में आएंगे तो आपके लगभग जब आप सेक्टर 25 की तरफ ड्राइव करेंगे तो आपके लेफ्ट हैंड साइड पर सुपरटेक और अजनारा पेनोरमा ये हाई राइज के टावर होंगे। उसके जस्ट आगे बढ़ते ही एक गोल चक्कर आएगा और गोल चक्कर पर सरदार पटेल लिखा होगा। वहाँ लिखा होगा कि सरदार पटेल School विद्यालय।
विद्यालय।
उसके जस्ट जब आप आएंगे तो आपको वो स्कूल दिख जाएगा। गोल चक्कर से आपको यू टर्न लेकर आना है आगे चलकर। तो फिर वहाँ पर ये सेक्टर 25 है मैम, जहाँ पर ये सारे प्लॉट जो 7% किसान कोटा के प्लॉट हैं ये यहाँ पर लगे हुए हैं और वेल डेवलप्ड हैं। मतलब अगर बात करें हैं डेवलपमेंट की तो अच्छी तरीके से इंटरकनेक्टेड सड़कें, जैसे हम खड़े हैं अभी पॉकेट के अंदर ही हैं हम जो किसान कोटा वाले मैम।
बिल्कुल बिल्कुल, हम खड़े हैं ब्लॉक जी में, जिसमें प्लॉट नंबर भी मेंशन है कि 139 से 153 और सेक्टर 25।
जी मैम, 153 तक, 25। यस मैम,
तो 7% किसान कोटा प्लॉट को हम सेमी कमर्शियल प्लॉट के नाम से भी जानते हैं।
बिल्कुल मैम, बिल्कुल।
तो जिन लोगों की डिमांड थी कि हमें Yamuna Authority में या Yamuna Expressway के आसपास Registered Plot ही चाहिए और साइज 300 मीटर से कम हो, तो फिर तो 22 डी में एक तो बासठ, एक सौ बासठ मीटर और 120 मीटर आ जाते हैं, फिर कहीं ना कहीं उनका भी थोड़ा सा रेट का ग्राफ बहुत हाई है, रेजिडेंशियल है।
हाँ जी। जी, बिल्कुल। वो वो अथॉरिटी के रेजिडेंशियल हो गए मैम, उनमें हम कमर्शियल कर ही नहीं सकते।
बिल्कुल वही बात कर ले उन लोगों के लिए जिनको रिक्वायरमेंट है Registered Plot की और एक छोटा साइज उन्हें मिल जाए और उनकी बिल्कुल, और उनकी विश एक तरीके से पूरी हो जाए कि हाँ Yamuna Expressway के पास हमारा भी प्लॉट है, तो उनके लिए बहुत अच्छा मौका है क्योंकि यहाँ पर सेक्टर 25 में जो प्लॉट हैं वो Registered हो चुके हैं।
जी। और एक सेमी कमर्शियल प्लॉट की। जी बिल्कुल है, बिल्कुल
तभी आप देख सकते हैं कि साइन बोर्ड भी मेंशन है, डिमार्केशन भी हो गई है, बाकी पानी की एक टंकी,
जी, सारी चीज़ें यहाँ बन चुकी हैं।
सारी चीज़ें ही बन चुकी है। लाइक रोड का भी काम कंप्लीट हो चुका है मोस्टली।
और एक एक सबसे बड़ी बात मैम ये ये है कि जो जिन लोगों को लगता है ना, वो जो जैसे मान लो हम अच्छे बुजुर्ग दिखाते हैं, हम रेलखा की बात करें या हम रोनीजा रस्त इसकी शाहपुर और मिर्जापुर की बात करें निलोनी की, तो बहुत लोग कहते हैं अभी तो यहाँ जंगल है, कैसे होगा, यहाँ किस तरीके से अथॉरिटी डेवलप करेगी।
हम्म हम्म
तो एक तरीके से सेक्टर 25 एक एग्जाम्पल है उन किसान कोटा प्लॉट्स के लिए जो अभी डेवलप नहीं हुए हैं। तो आप देख सकते हैं कि प्रॉपर इसी तरीके से जैसा ये पीछे टी लगी हुई है, रोड बनी हुई है और यहाँ पर बिजली की भी पूरी फिटिंग है, सभी मतलब सारी चीज़ें सब करी हुई हैं, सेम एज उन प्लॉट्स में भी Yamuna Authority डेवलप करेगी।
बिल्कुल। बिल्कुल सर ने बस बहुत सही बताया कि एक तरीके से ये उदाहरण होगा जो सेक्टर 18 और 20 में जैसे रजिस्टर्ड एग्रीमेंट और विल के थ्रू अभी ट्रांसफ़र हो रहे हैं, तो अभी उनका मतलब एक तरीके से रजिस्ट्रेशन अभी हुआ नहीं है।
जी।
जैसे ही रजिस्टर्ड होगा तो रेट का वहीं ग्राफ देखो अब चला जाता है।
अभी नहीं हुआ। बिल्कुल मैम, देख बिल्कुल,
तो ये उसके लिए उदाहरण है सेक्टर 25 की किस तरीके से वहां पर डेवलपमेंट होगा, ऐसा ही सेम डेवलपमेंट सेक्टर 18 और 20 में होगा।
क्योंकि डेवलपमेंट का देखो बहुत फ़र्क पड़ता है प्राइस पर। कोई भी व्यक्ति है, हम अपने हम कोशिश करते हैं कि हम अपने प्लॉट तक पहुंच जाएं।
बिल्कुल सर।
जब भी हम देखते हैं, कई बार आपने देखा ना कि अगर कोई कस्टमर है, हम भी हैं, कहीं प्लॉट देखने जा रहे हैं और वहाँ रास्ता ही नहीं है, तो एक तो हमारे मन माथा पहले ही रख जाएगा, अरे यार यहाँ जाए कैसे, कुछ भी नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन जब हम देखेंगे कि यार कनेक्टेड सड़कें और बहुत अच्छा, फिर सबसे मेन चीज़ पता क्या होती है दोस्तों, वो होती है विजुअल आपका, कि आपका विजुअल क्या कहता है किसी भी प्रॉपर्टी को लेकर। हम प्रॉपर्टी खरीदते आज इसलिए कि हमें सस्ते रेट में मिल जाए, लेकिन हम हमारा मोटिव क्या होता है कि भविष्य में इस पर अच्छा एप्रिसिएशन मिले, इसके आसपास यदि मुझे ये बेचनी पड़े तो बहुत अच्छा रेट मिल जाए, और यदि मैं रहूं या मेरे बच्चे रहें तो यहाँ का माहौल ऐसा हो कि जो बहुत अच्छा हो, रोजगार भी हो।
हम्म
इसी तरीके की चीज़ें सोचकर हम प्रॉपर्टी लेते हैं मैम।
बिल्कुल सर। बाकी सर एक एक न्यूज़ और है कि लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन भी हैं, जैसे हमारी वार्तालाप होती है, तो ये जो ड्रॉ का जो तारीख है वो क्या तारीख डिसाइड हुई है और जब तक पॉसिबिलिटी है कि उस दिन का टेंडर जारी होगा?
जी। जी मैम। हाँ जी। जी जी। हाँ देखिए मैम, यह Yamuna Authority की तरफ से खुद ही ये सूचना जारी की गई है कि आपका जो ड्रॉ है वो 16 दिसंबर को होगा, क्योंकि Yamuna Authority भाई अपनी सारी चीज़ें पहले ही सूचित कर देती है, जितने भी वहाँ के जो आवंट जिन लोगों ने एप्लीकेंट हैं तो उनके लिए ये सूचना है। और यदि बाद में कोई भी फेरबदल होता है तो Yamuna Authority अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से हमको बता देगी, लेकिन अभी तक जो भी उसके नोटिस बोर्ड पे नोटिस लगे हुए हैं उनके अकॉर्डिंग मैम 16 दिसंबर ही ड्रॉ की लास्ट डेट है अभी।
बिल्कुल, जैसे कल मेरी एक सर से बात हुई थी तो सर को लगा कि 18 नवंबर पहले, क्योंकि जो डेट थी 7 अक्टूबर तक फॉर्म फिल होने थे, तो उस टाइम 18 नवंबर डेट को फिक्स किया गया था टेंडर के लिए।
हाँ जी। हाँ, वो एक्सटेंड कर दी थी मैम आगे।
हाँ, फिर वो 14 अक्टूबर कर दिया है, तो उसके बिहाफ पर जो ड्रॉ की डेट है उसको भी एक्सटेंड कर दिया गया है, तो 16 दिसंबर।
जी।
इसीलिए हम हर वीडियो में भी बता रहे हैं कि जो भी इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं वो 16 दिसंबर से पहले कृपया करके अगर इन्वेस्टमेंट करना ही है तो किसी ना किसी कंपनी के थ्रू या किसी अच्छे पर्सन के थ्रू कनेक्ट होकर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बात फिर 300 मीटर की कर लो या किसान कोटा सेमी कमर्शियल प्लॉट की कर लो, इंडस्ट्री में करना है तो वहाँ कर लीजिए।
बिल्कुल।
बाकी एक कल भी एक न्यू स्कीम होटल्स की वो जारी कर दी है, बाकी
जी मैम, हाँ। जो भी जो भी लोग, जो व्यक्ति होटल इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, जिनका एक्सपीरियंस है या जो भी होटल की इंडस्ट्री में सेगमेंट में वर्क करते हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छी खबर है कि वो उनके लिए होटल्स के लिए लैंड अलॉट की गई है Yamuna Authority द्वारा। तो आप उसमें भी तीन star, three star, four star, five star hotels के लिए वहाँ लैंड अलॉट की गई, तो आप वहाँ भी अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, उसमें आवेदन कर सकते हैं।
वो भी बहुत अच्छा एक तरीके का आप मतलब विजुअलाइज करके देखें कि एयरपोर्ट के पास, क्योंकि देखो फॉरेन कंट्री से भी लोग आते हैं, तो उनको मद्देनजर रखते हुए कि एयरपोर्ट के आसपास रुकने का क्या स्थान होगा, उसको सोचते हुए Yamuna Authority ने ये स्कीम निकाली है।
बिल्कुल। बिल्कुल मैम, बिल्कुल। बिल्कुल। ये बहुत बहुत अच्छा एक मैं कहता हूँ एक सिनेरियो है यहाँ का और Yamuna Authority बहुत सारी चीज़ों को लेकर चल रही है कि भाई विजिटर्स आए कल को यहाँ पे मैम वो लगेंगे बहुत बड़े बड़े एक्सपो लगेंगे, तो एक्सपो मार्ट के लिए पहले से लैंड अलॉट की हुई है उन्होंने कि भाई हम वहाँ पे एक्सपो मार्ट बनाएंगे।
हम्म हम्म।
फिर यहाँ पर इतने सारे फॉरेन कंट्री के डेलीगेट्स और एक्सपोर्ट इंपोर्ट का एक बड़े स्तर पर यहाँ काम होगा, क्योंकि एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है, तो उसके लिए उनके उन लोगों के रुकने के लिए एक अच्छा साधन होना चाहिए, एक अच्छी चीज़ है, तो उसी के हिसाब से रेटिंग्स के होटल्स के लिए लैंड अलॉट की गई है। तो कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं कि एक बहुत अच्छा रेवेन्यू Yamuna Authority को मैम, और सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा यहाँ जो आसपास की लैंड का सर्किल है उसकी रेट पर और वहाँ के प्राइस पर बहुत बड़ा फ़र्क पड़ेगा।
बिल्कुल मिलेगा। बिल्कुल बिल्कुल सर, कोई संदेह की बात ही नहीं है इसमें कि रेट का प्रभाव तो देखो हर जगह पड़ेगा, बड़े बड़े प्रोजेक्टों को आना और एक तरीके से काम करना Yamuna Authority का।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
अ, बाकी नए साल से पहले हम यही कहेंगे, क्योंकि जनवरी में भी वो motogp एक रेस 2023 में शुरू होने वाली है।
हाँ, आगामी सात वर्ष के लिए वो उसका अनुबंध हुआ है, तो सात साल तक वो रेस होगी और उससे काफ़ी रिवेन्यू मिलेगा उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट को।
बिल्कुल, तो जैसे कुछ लोगों के कमेंट्स भी होते हैं, कमेंट बॉक्स में हम पढ़ते हैं कि अभी मैम या सर अभी रेट में थोड़ा सा स्टेबल है, अभी नहीं बढ़ रहे हैं।
जी। हाँ, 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 बिल्कुल।
तो हम सिर्फ यही कहेंगे कि जब इतनी प्रतीक्षा की है तो दो, दो तीन महीने की या दो साल तक तो हम कहेंगे ही 2024 तक कि आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, जो भी आपके प्लॉट हैं उनका रेट डबल ही आपको देकर जाएगा।
बिल्कुल। और सबसे बड़ी बात तो ये ना, बहुत सारे लोग अक्सर मैम हमसे कॉल में या जब भी हम उन्हें बताते हैं वो कहते हैं कि सर अभी तो जैसे मान लो हमने बात करते हैं हम उन्नीस सेक्टर की, बीस की करते हैं, बीस के पीछे सोलह है, सत्रह है, तो बहुत लोग पीछे की तरफ कहते हैं अभी तो सर जंगल है। तो मैं उन सबके लिए एक खास बात कहूँगा कि दोस्तों आप यमुना के किसी भी कोने में इन्वेस्ट कर लीजिए, वहाँ पर रेट बढ़ने ही बढ़ने हैं। बस फर्क इतना है कि 18 के रेट यदि आज की तारीख में बढ़ चुके हैं तो आपके पिछले 16 और 17 के रेट आने वाले एक महीने, छः महीने, पाँच महीने पीछे बढ़ेंगे, बस इतना अंतर है। रेट यमुना में कहीं भी कोई भी प्लॉट ले लीजिए, किसी को ऐसा न सोचे कि भाई यार ये तो अभी तो यहाँ कुछ भी नहीं है। साथियों अगर वहाँ कुछ हो गया तो जो रेट आप मिल ले रहे हैं ना वो रेट नहीं मिलेगा। तो यमुना में इन्वेस्ट करने का सबसे बढ़िया मौका यही है कि आप कुछ भी बहुत सस्ते रेट में, बहुत अच्छे रेट में, जेन्युइन प्राइस पे अगर कुछ मिल रहा है तो आप तुरंत परचेज कर लीजिए, क्योंकि यह सबसे अच्छा समय है निवेश करने का।
बिल्कुल बिल्कुल। बाकी देखो, एक इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है कि प्लॉट ले लेना।
बिल्कुल।
अगर आपकी प्रायोरिटी होती है कॉर्नर लेना है, पार्क फेसिंग है, वो एक अलग चीज़ हो गई, बट एक जनरल प्लॉट भी आप लेके डाल दोगे उसका भी रेट डबल ही होना है दो साल बाद।
बिल्कुल।
तो बहुत अच्छा समय चल रहा है, बहुत ही अच्छी चीज़ें चल रही हैं अभी Yamuna Expressway पर।
जी।
तो आप लोगों से अनुरोध है और हम आपको सजेस्ट भी कर सकते हैं अपने एक्सपीरियंस के बिहाफ पर कि बहुत अच्छा टाइम है आपके इन्वेस्टमेंट करने का। किसी भी तरीके में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ये नहीं कह रहे हम 300 मीटर के अथॉरिटी के जनरल या रेजिडेंशियल में ही आप करिए इन्वेस्टमेंट।
जी। बिल्कुल।
Seven percent semi commercial ले लीजिए, इंडस्ट्री ले लीजिए, या फिर रेजिडेंशियल बाईस डी सेक्टर पच्चीस, कहीं भी जहाँ भी अभी आपको लग रहा है कि हमें इन्वेस्टमेंट करना है यमुना में, तो आप कर दीजिएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। तो प्यारे साथियों, नीचे स्क्रीन पे हमारे नंबर मेंशन है, आप किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं और हम परमपिता परमात्मा से यही प्रार्थना करेंगे कि आपके भी अपने जो घर है उसका सपना पूरा हो और आपकी बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट यहाँ पर हो। हम प्रभु से यही कामना करेंगे कि आप सभी के घर में खुशहाली आए। Om Proptech परिवार आपके लिए हर संभव, हर समय, हर मदद के लिए तैयार है। जय हिंद, जय भारत।